भारत जोडो यात्रा के समापन के साथ ही कॉंग्रिस एक और अभियान शुरू करने जा रही है। 26 जन्वरी से पुरे देश में हाथ से हाथ जोडो अभियान की शुरुआत की जाएगी। कॉंग्रिस के इस कदम को इस साल देश के नौर राजियों में हो रहे विधान सभाच पिछले आर साल से देश में मोधी की सरकार है इस यात्रा के दोरान मोधी कारेकाल में जो भी देश विरोधी निर्ने हुए उनके बारे में लोगों को बताया जा रहा है। अभियान शुरू होगा ये 26 मार्च तक चलेगा। ये अभियान ब्लॉक स्तर तक ले जाया जाएगा। प्रदेश की 3226 ग्राम पंचायतों को इसमें कवर किया जाएगा। ये अभियान की नौर लाहुस्पीती जैसे बर्फ प्रभावी तिक्षेतर में मार्च में चलाया जाएगा। नो हने आग रहे किया कि प्राहिमनिस्टर सदन में आए और हवारिया आवाज को सुने। परंतु हुआ उनकी आवाज को नज़र अंदाख किया गया। और किसी भी फोरम पर आज हमारे आवाज को नहीं सुना जा रा है चाए वो विधानस thema है चाए पार्लिमेंट है रहो जी ने ये फैसला करा कि मैं कन्या कुमारी से अपनी व्यात्रा शुरू करूँगा और उस में लोगों से जन मैं जन संपर्क करूँगा लोगों तक अपनी आवाज पहुंचाऊंगा और लोगों के दुख तक्लीफ जाड़ने का प्रियास करूँगा उन्होंने कम से कम साड़े तीन हजार किलोमेटर का ये सफर तैग किया है और अब अन्तिम पड़ाओं में वो हिमाचल परदेश का दोरा करते हुए भी हिमाचल परदेश में भी उन्होंने 25 किलोमेटर पैदल चल कर ये यात्रा की फिर जमू गये जमू से अब वो शिरी नगर पहुंचेंगे और 30 तारीक को इस यात्रा में अंतिम विराम दिया जाएगा पर हम चाहते थे कॉंग्रेस पार्टी ये चाहती थी कि हम इस भारत जोड़ो अभ्यान को अब हम 26 तारीक को पूरे भारत विरश में लॉंच कर रहे ह और इसको हमने हाथ से हाथ जोड़ो का नाम दे कर ये संदेश को घर घर तक पहुंचाने का प्रयास करेंगे ताके हम इस संदेश को हर व्यक्ती तक हर वोटर तक हर भारत वासी के घर तक पहुंचाए और इस अभ्यान को हम दो महीने तक इसको जारी रखेंगे मुझे बहुत दुखा, कल ही मैं राजनाजी की स्टेटमेंट पढ़ रही थी, वो कहते हैं कि राहूल जी अपने राजनेतिक फायदे के लिए घ्रेना फैलाना चाहते हैं, जो कि बिलकूल विपरीथ है, राहूल जी ने हर अपनी प्रेस स्टेटमेंट में ये कहा कि मैं घ्र हमारा घर-घर तक जाएगा, हिमाचल प्रदेश में भी 3226 ग्राम पंचायतों को हम कवर करेंगे, और उसी तरह से 7881 पोलिंग बूट्स को भी हिमाचल प्रदेश में कवर किया जाएगा, ताकि कोई भी व्यक्ति इस संदेश से अवगत न रहे, उसको अवगत करवाने के लिए ये संदेश हमने घर-घर तक पहुंचाना है, तो ये मकसद इसको इस भारत जोडों का यात्रा कर था, और हमें लगा कि कई क्षेतर ऐसे हैं, ये कई गाओं ऐसे हैं, जो इस संदेश को सुनना पाएं, देखना पाएं, तो उन तक पहुंचाने के लिए हमने अब ये भारत जोड़ो अभ्यान को शुरू करके इस संदेश को हर व्यक्ति तक पहुंचाने का प्रयास किया है इसमें 26 सारी को इस हाथ से हाथ जोड़ो अभ्यान का की शुरुआत होगी उसमें हमारे लीडर्स भी रहेंगे और हमने ये संदेश दिया कि उसी दिन आपने अपने अपने एरिया में अपने बूट स्थर पर अपने अपने कॉंस्टिंसियों डिस्ट्रिक्स में भी इसकी शुरुआत करनी है ताके ये 26 मार्च तक ये कारिकरम चलता रहे